हाय गाइस, तो अभी आपको दिखाना जा रहा है बहुत ही बेहतरीन जादू जो कि आपको इसी ग्लास से दिखाएंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि दो ग्लास है और यहाँ पे एक नॉर्मल सा कांच का टुकड़ा है और एक ग्लास में दूध भरा हुआ है। तो हम यहाँ पे इस ग्लास को लेते हैं और इस कांच के टुकड़ा को इसके ऊपर हम डाल देते हैं। अब हम यहाँ पे जो ग्लास पड़ा हुआ है इस ग्लास में हम डाल रहे हैं दूध, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दूध डालने के बाद इसी में दूध है। अब हम इसे हम इसके ऊपर हम डाल देते हैं और यहाँ पे हम इसे डालने के बाद अब हम इसके ऊपर इसे स्टेबल कर दिए हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं दूध और देखिए क्या मैजिक होता है। वाओ! तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ऊपर वाले ग्लास में दूध डाले हैं लेकिन अब तक कोई मैजिक नहीं हुआ है। लेकिन हम इसमें थोड़ा सा और दूध डालेंगे, फिर भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ऊपर वाले ही ग्लास में दूध है। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले ग्लास में दूध डालेंगे तो नीचे कैसे जाएगा, जबकि यहाँ पे कांच का टुकड़ा है। तो चलिए हम यहाँ पे करेंगे एक मैजिक और फिर देखेंगे कि ऊपर वाले ग्लास का दूध नीचे जाता है या नहीं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम ऊपर में डाले हैं दूध लेकिन नीचे नहीं गया है। हम यहाँ बिल्कुल टच नहीं करने जा रहे हैं और यहाँ पे हम इसे ऐसे होल्ड करके रखेंगे और इसमें डाल रहे हैं दूध, और फिर आप देख सकते हैं कि अभी भी ऊपर ही है। ऐसा नहीं कि हमने रुमाल डालने के बाद कुछ यहाँ पे किया है। अब बस यहाँ पे एक और हम मैजिक लगाएंगे, आबरा का दाबरा गिली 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 छू, और आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पे अभी भी ग्लास देख सकते हैं कि है। ओके, अब यहाँ मैजिक हो रहा है और मैजिक होने के बाद हम यहाँ पे ऊपर कर रहे हैं रुमाल और आप देख सकते हैं कि ऊपर वाले ग्लास का दूध बिल्कुल नीचे वाले ग्लास में चला गया है। तो दोस्तों आपको यह मैजिक कैसा लगा? अच्छा लगा है? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और इसी तरह की मैजिक सीखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर सा जादू आपने देखा कि ऊपर वाले ग्लास से नीचे दूध चला गया है। अब हम इस ग्लास को हम हटा लेते हैं और इस वाले शीशा को भी हटा लेते हैं और देखिए यहाँ पे दूध अभी भी है। तो यहाँ पे हमने इस्तेमाल किया है कुछ ग्लास का और एक सिल्क का। दोस्तों इसका रहस्य अभी आपको जानने के बाद थोड़ा सा ये मैजिक हल्का लगेगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। बहुत ही शानदार ये मैजिक है। जब इसे स्टेज के ऊपर दिखाया जाता है तो सभी लोग देखने वाले सोच में पड़ ही जाते हैं। कोई भी मैजिक दिखाने के लिए या तो आपको इंस्ट्रूमेंट की जरूरत होता है या कुछ आपको ट्रिक घर पे बनाना पड़ता है।
तो यहाँ पे हमने जो ग्लास इस्तेमाल किया है, इसी ग्लास में कुछ तैयार करना पड़ता है। अगर आपको यह ग्लास बना बनाया चाहे या मैजिक का कोई भी सामान आपको चाहे तो यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर शो हो रहा है चौरानवे तीस चालीस इक्यानवे इक्यावन, ये मेरे खुद के शॉप का नंबर है। इस पर आपको मैजिक से रिलेटेड कोई भी सामान मिल जाएगा। यहाँ से आप सामान लेकर बन सकते हैं जादूगर। तो देखिए इसमें एक नॉर्मल सा ग्लास है, बिल्कुल ये नॉर्मल सा ग्लास है। इस ग्लास को हम यहाँ पे रखते हैं और ये जो कांच का टुकड़ा दिखाते हैं कि ये नॉर्मल है, लेकिन यह नॉर्मल नहीं होता है। यहाँ पे एक हल्का सा छेद होता है और इसे हम यहाँ पे डाल देते हैं। अब इस ग्लास में भी एक पाइप लगा हुआ है, ऐसे यहाँ पे मुड़ा हुआ, जो कि दूध को इस ग्लास से इस ग्लास में ले जाने में मदद करता है। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर जो ग्लास है इसे हम यहाँ पे रखते हैं और इस कांच के टुकड़ा को दिखाते हैं कि नॉर्मल सा है। उस समय इसे हम होल्ड कर देते हैं, अपने हाथ की उंगली से छुपा देते हैं और दिखाते हैं नॉर्मल है, और इसे यहाँ पे डाल देते हैं। अब डाल देने के बाद यहाँ जो पाइप है थोड़ा सा हल्का सा निकला हुआ है, हल्का सा निकला हुआ है, इसे हम कुछ इस तरह से होल्ड करते हैं कि ताकि लगे कि हम ग्लास को होल्ड किए हैं। अब इसे होल्ड करने के बाद यहाँ पे हाथ थोड़ा सा आगे करते हैं और इसे ऐसे डाल देते हैं। अब डाल देने के बाद इसमें हम कुछ दूध डालकर और बताते हैं कि यहाँ देखिए ये बिल्कुल नॉर्मल सा ग्लास है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा दूध डालने पर ये नीचे वाले ग्लास में नहीं जाएगा। अब इसमें और थोड़ा सा दूध डालेंगे और फिर बोलेंगे कि यह नीचे वाले ग्लास में नहीं गया है, क्योंकि ये नॉर्मल सा ग्लास है तो नीचे वाले ग्लास में कैसे जाएगा, जा ही नहीं सकता है। अब थोड़ा सा और दूध डालेंगे। अब यहां पे होता यह है कि इस ग्लास में जो पाइप लगा हुआ है यहां से मुड़ रहा है, यहां से यहां पर आने के बाद ये मुड़ा हुआ है, यानी कि जब तक इसके ऊपर दूध नहीं आएगा इसमें प्रेशर नहीं बनेगा और यहां से मुड़कर दूसरे वाले ग्लास में ये नहीं जा सकता है। तो जब यहां थोड़ा और हम दूध डालते हैं और बोलते हैं कि अभी कोई मैजिक नहीं हुआ है, और इसके बाद हम यहां पर लगाते हैं रुमाल और यहां पे डाल देते हैं थोड़ा सा दूध। आप चाहे तो यहाँ हाथ भी ऐसे डाल सकते हैं और फिर यहाँ दूध डाल सकते हैं, हालांकि हमने यहाँ पे रुमाल का इस्तेमाल किया है। तो इस रुमाल को डालकर और फिर हम कुछ इस तरह से हल्का सा दूध डाले हैं और फिर दिखाए है कि नहीं अभी दूध ऊपर ही है, ऊपर वाले ही ग्लास में है। अब जैसे ही इस लेवल को पार करेगा दूध, इसमें प्रेशर बनेगा और नीचे वाले ग्लास में यह जाने लगेगा। उसी समय हम बोलते हैं आवरा का दावरा गिली गिली छू, कुछ इस तरह से। देखिए अभी भी आप देख सकते हैं कि इसमें ऊपर हुआ है और यह दूध नीचे जाने लगा है। तो यह जो मैजिक है ये पूरा इस ग्लास पर निर्भर करता है, इस ग्लास के बनावट पर। देखने वाले सब सोच में रह जाते हैं कि भैया इस ग्लास का दूध जब हम बार बार इसमें डाल रहे थे तो इसमें होल्ड था, लेकिन यह जब इसमें दूध भर जाने के बाद यहाँ पर रुमाल डालते हैं तो ये नीचे वाले ग्लास में जाकर एडजस्ट हो जाता है। फिर इसे हम हटाते हैं और ये दिखाते हैं कि ये बिल्कुल साबुत है।
और फिर इस वाले गिलास में यह दूध जमा हो जाता है। तो दोस्तों आज का यह खेल हमें उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।